Hello my dear friends and students, this is Ashwani Saini and I am your English teacher. ये वीडियो मैं बना रहा हूँ उन स्टूडेंट्स के लिए जो कई बार एक कश्मकश में पड़ जाते हैं, जिनको ये कन्फ्यूजन आ जाती है कि उन्हें दूसरा IELTS का एग्ज़ाम दे देना चाहिए या फिर उसी एग्ज़ाम में दोबारा रीचेकिंग के लिए जाना चाहिए। और ये कब होता है? जब अमूमन आपके किसी एक मॉड्यूल में आधा बैंड कम आ जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके राइटिंग में छः चाहिए थे और वो साढ़े पाँच आ गए हैं। और एक सलाह मैं आपको ज़रूर दूंगा कि रीचेकिंग केवल आप तभी कराएं जब आपका राइटिंग या स्पीकिंग में आधा बैंड कम हो, और आधे बैंड पे ही कराएं, इससे ज़्यादा की उम्मीद ना रखें। अब बात आती है कि रीचेकिंग कब करानी चाहिए आपको। पहली बात तो आप इस चीज़ में श्योर होने चाहिए कि आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया था, आपकी स्पीकिंग या आपकी राइटिंग आपने बहुत अच्छे से लिखी थी, और उससे पहले ये भी कहीं ना कहीं कंफर्मेशन रहनी चाहिए क्या आपका स्किल सिक्स, सिक्स पॉइंट फाइव के लेवल पे पहुंचा था, क्योंकि कई बार बच्चे को लगता है कि मैं रेडी था, लेकिन टीचर जो उन्हें पढ़ा रहा है उन्हें नहीं लगता कि एक स्टूडेंट रेडी है। तो आपके टीचर भी उसे वैलिडेट करें, आपके जो मेंटर हैं वो भी कहें कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि आपका स्कोर इतना कम आए, या तो आपने कोई ब्लंडर किया है, कोई बहुत भारी गलती की है रियल टेस्ट में। अगर नहीं की है, आपको लगता है कि आपका सब कुछ बहुत अच्छा गया था, फिर भी आपका ये अनएक्सपेक्टेड लो स्कोर आया है, तो आपको इवेल्युएशन लेनी चाहिए, इंक्वायरी ऑन रिजल्ट के लिए जाना चाहिए। अभी पीछे हमारे एक स्टूडेंट के साथ ऐसा ही हुआ, उसका एक मॉड्यूल में बैंड स्कोर साढ़े पाँच आया, उसके बाद उसने क्या किया और उसके बाद क्या हुआ ये मैं आपको अभी बताता हूँ। तो जो पहले उसने एग्ज़ाम दिया, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एग्ज़ाम, अ, बच्चे ने कब दिया। तो ये एग्ज़ाम दिया एटीन्थ अगस्त 2021 को। लिसनिंग में आ गए भाई बैंड सेवन, बढ़िया है, गुड। रीडिंग में आ गए बैंड सिक्स, ये भी रिक्वायरमेंट पूरी कर रहा है। स्पीकिंग में भी आ गए बैंड सिक्स, तो सिक्स ईच इसमें बन गया। लेकिन राइटिंग में रह गए 5.5 बैंड, जिसकी वजह से स्कोर भी कम हो गया, यानी कि ओवरऑल स्कोर भी रह गया सिक्स पे। तो ये राइटिंग में जो 5.5 बैंड आ गए, अब यहाँ पे बच्चा कन्फ्यूजन में आ गया कि मुझे क्या करना चाहिए। लेकिन इसको कहीं ना कहीं यकीन था कि मेरा स्पीकिंग टेस्ट अगर इतना अच्छा गया है, मेरी राइटिंग भी अच्छी गई थी, in fact he was expecting more score in writing, तो उसने ये स्टेप लिया। और फीस कितनी होती है इसमें? फीस होती है इसमें ग्यारह हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये, जो इस वक्त है ग्यारह हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये। और दो हफ्ते बाद बच्चे का रिज़ल्ट आया और ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके का स्नैपशॉट स्टूडेंट ने मुझे भेजा है। लिसनिंग में सेवन, रीडिंग सिक्स, स्पीकिंग सिक्स, ये तो जो पहले था, लेकिन अब उस बच्चे के हो गए हैं राइटिंग में सिक्स और ओवरऑल भी उसकी वजह से उसका पॉइंट फाइव इम्प्रूव हो गया है। तो बच्चे का काम भी बन गया और ये जो पैसा है ये रिफ़ंड होगा उसका, जो कि आईडीपी वाले कमिट करते हैं कि दो से तीन हफ्ते में बच्चे के अकाउंट में, जिस अकाउंट से गया है या जैसे भी बच्चे ने पे किया है वो वहीं पे क्रेडिट हो जाएगा, वापस आ जाएगा। लेकिन ये तभी हो सकता है भाई जब आप श्योर हों कि मेरा टेस्ट अच्छा गया था। तो अगर आप लोग कंफ्यूज हैं, अगर आप लोगों को इस तरह की कश्मकश है कि हमें अपने इंक्वायरी करवानी चाहिए या हमें ये पैसा देना चाहिए, तो ऐसे में मैं आपको पहली सलाह तो ये दूंगा कि जो भी आपके मेंटर हैं जिनसे आप पढ़े हैं, आप पहले तो उनसे अपनी कोई भी जो करंट राइटिंग है, अभी मौजूदा राइटिंग है, वैसे तो उन्हें पता होगा आप क्या पढ़ रहे थे, वो उनसे चेक कराएं या वो आपको बता देंगे कि नहीं आपका राइटिंग का लेवल अच्छा था। और दूसरी बात, उनसे बात करें इस बारे में जो आपका राइटिंग का टॉपिक आया था या जो भी स्पीकिंग में अगर आपका कम है, जो स्पीकिंग में आपसे क्यू कार्ड पूछे गए थे या जो इंट्रोडक्टरी या फॉलो पूछे गए थे, आप एक बार वो सेम राइटिंग, उस तरह की राइटिंग अपने टीचर को करके दिखाएं या वो सेम से क्वेश्चन के आंसर अपने टीचर को बोल के दिखाएं। अगर वो परफॉर्मेंस टीचर को, मेंटर को पसंद आती है, पसंद इन द सेंस कि लगता है कि नहीं ये कन्विंसिंग है, ये सिक्स प्लस के लिए है, अगर आपने ऐसा रियल एग्ज़ाम में किया है, तो आप ये तकरीबन साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये का रिस्क लें। दो हफ्ते में आपका रिज़ल्ट आएगा, कॉन्फिडेंस भी मिलेगा वापसी और पैसा भी बच जाएगा। तभी आप ऐसा करें, अपने लेवल पे इसे ना करें, क्योंकि आपको नहीं पता होता आप क्या ब्लंडर करके आए हैं, क्या गलती करके आए हैं। किसी भी एक पैरामीटर में गलती हो सकती है, ग्रामर में हो सकती है, कोहेरेंस कोहेशन में हो सकती है, लेक्सिकल रिसोर्स में हो सकती है, टॉपिक ना समझने में हो सकती है, जो टास्क रिस्पॉन्स या टास्क अचीवमेंट होता है। स्पीकिंग में हो सकता है भाई फ्लुएंसी वहाँ पे गेन ना हुई हो, हेजिटेशन की वजह से आप अच्छा ना कर पाए हों, प्रेशर की वजह से, नर्वसनेस की वजह से अच्छा ना कर पाए हों, तो इन चीज़ों का ज़रूर आपके स्कोर पे फ़र्क पड़ा होगा। ऐसे में अगर आप थोड़ा एक्स्ट्रा रेडी थे, यानी कि अगर छः बैंड आपको चाहिए और आप साढ़े छः के लिए रेडी थे और वहाँ पे आपका साढ़े पाँच आ गया, तो फिर ज़्यादा चांसेस हैं कि आप ई ओ आर के लिए जाएँ और उसमें सफलता भी आपको मिलेगी। तो ये जानकारी उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्हें लगता है कि उन्हें ई ओ आर के लिए जाना चाहिए, टीचर की सहमति के बाद, ना कि बगैर टीचर की सहमति के। That's it in this video. उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपके काम की है और इसके बाद आप कुछ सकारात्मक ज़िंदगी में कर पाएंगे इस जानकारी के बाद। That's it, take care of yourself.